हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मैं आपको दिखाने वाली हूं कि मैं Inalsa stand mixer में कैसे whipped cream को व्हिप्ड करती हूं। इसमें whipped cream को व्हिप्ड करना बहुत ही आसान है और whipped cream बहुत ही परफेक्ट व्हिप्ड होती है। मैं यहाँ थ्री कप ट्रोपोलाइट की whipped cream को ले रही हूँ। Whipped cream को मैंने फ्रीज़र से चार से पाँच घंटे पहले ही फ्रिज में रख दिया था, फिर भी इसमें थोड़े आइस क्रिस्टल हैं अभी। क्रीम को व्हिप्ड करने के लिए मैं इस अटैचमेंट का यूज कर रही हूँ। इस निशान को देखते हुए हमें मशीन में इस अटैचमेंट को फिट कर देना है। stand mixer को कभी भी टेबल पे रखकर ना चलाएं, क्योंकि टेबल पे रखने के कारण ये वाइब्रेट कर सकता है। क्रीम में थोड़े आइस क्रिस्टल थे, इसलिए मैं अभी इसे एक पर एक मिनट के लिए चलाऊंगी। एक मिनट इसे चलाने के बाद आइस क्रिस्टल पूरी तरीके से मिक्स हो जाएंगे, टूट जाएंगे। स्पीड सेवन पे कर दिया मैंने। हम इसे सेवन टू एट पे चला सकते हैं। Inalsa stand mixer के ऊपर और भी मैंने वीडियो बनाए थे, जिसमें से क्वेश्चन मुझे आए थे कि ये वाइब्रेट करती है कि नहीं। आप देख सकते हैं कि इसका स्पीड एट है, लेकिन ये अभी बिल्कुल भी वाइब्रेट नहीं कर रही है। यहाँ पे इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है सेवन टू एट स्पीड पे हम इसे whipped cream को व्हिप्ड करने के लिए चला सकते हैं। अब हम चेक कर लेंगे हमारा whipped cream तैयार हुआ या नहीं। पाँच से छः मिनट में whipped cream काफ़ी अच्छी तैयार हो जाती है। इसमें तीन मिनट हो चुके हैं। मैं एक दो मिनट अभी और इसे चलाने वाली हूँ। जो भी प्रोफेशनल बेकर्स हैं वो अक्सर stand mixer में ही whipped cream को व्हिप्ड करते हैं। आपने हमेशा देखा होगा कि उनका केक बहुत ही परफेक्ट होता है और शार्प एजेज आते हैं, फ्लावर भी बहुत ही परफेक्ट बनते हैं। आप भी अगर होम बेकर हैं और आप केक ऑर्डर पे बनाते हैं तो आपके लिए ये बहुत ही आसान तरीका होगा whipped cream को व्हिप्ड करने का। दोस्तों, मैंने Inalsa stand mixer को छः महीने यूज किए हैं और उसके बाद मेरा एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ ताकि अगर आप stand mixer लेने वाले हो तो आप मेरी सारी stand mixer से रिलेटेड वीडियोस को देखें और उसके बाद डिसाइड करें कि आपको ये stand mixer लेना चाहिए या नहीं। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्रीम व्हिप्ड हो चुकी है और इसका पिक बहुत ही अच्छा आ रहा है।
अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर करें। साथ ही साथ आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी करें। इसी whipped cream से मैंने ये केक बनाया था, आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है।